प्रेस्ट बेल आइकन उन दी यूट्यूब आप देखरें राट 24 लोगसभा चुनाओ 2019 नतीजे चोकाने वाले और चोकाने वाले भी ऐसे कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से देश के प्रधान मंत्री बनेंगे वहीं अलवर लोगसभा की तरफ अगर नज़र डालें तो बालक नाथ ने जबरदस्त जीत हासिल की है उनकी इस जीत के बाद पूरे जिले के अंदर हर्च उनलास का माहौल है उनके कारिकरता नाच रहे हैं कूद रहे हैं यहां तक पटा की चलना भी शुरू हो गए है पूर्व बालक नाथ ने अपने निकटतम प्रतियुदंदी कॉंग्रेस उमिद्वार पूर्व के इंद्रिय मंतरी भंवर जितंदर सिंग को जबर्दस पठखनी दिये वहीं आपको पता दें इससे पूर्व भी 2014 के चुनाओं में बाबा बालक नाथ के गुरू महंत चांदनात योगी ने भी भंवर जितंदर सिंग को जबर्दस तरीके से हराय था और वही इतिहास पुन्हे दोराया बाबा बालक नाथ ने और बहुर जितंदर सिंग एक बार फिर से उनको पचाड़ा बाबा बालक नाथ ने और उनको एक बार फिर से मार दी या यू कहें अलवर के अंदर पहले गुरू से मात खाई और अब चेले से पठकनी खाई भंवर चितंदर सिंग ने और दो दो हार एक साथ दो मात्माओं से पहले बाबा चांदनात से और अब बाबा बालक नाथ से या यू कहें बाबा बालक नाथ को जबर्दस चन समर्थन मिला इस चुनाव के अंदर खासतोर से पहरोड, मुणावर, किशनगड और तिजारा से या यू माने बहरोड में जो वोट पृतिशत था आपकी बार वो जबर्दस था लोग सबदस चुनाव के अंदर और जो य पूरे जिले के अंदर जिस तरह का माहूल रहा और जो लोगों से हमने बात की उसमें यही सामनी आया कि एक बार फिर से अब की बार मोदी लहर और मोदी के नाम से जो वोट मिले उसमें कहीं न कहीं बाबा बालक नाथ को इसका भी फाइदा मिला वहीं बाबा बालक नाथ अस्तल भॉर्मत्क के मठाधीश हैं। खास दोर सी यह मना जाएा कि बाबा ब commodity मेहरोर की मों 572 योगी वहीं जिसमाचार मिल यहा कारी करता अचानक जीह मूठे। अनुमानीं पहले से लगए जा रहा था कि बाबा बालकनाथ अलवर से चुनाव जीतेंगे भावर जीतेंदर सिंग को भी उमीद थी लेकिन ये उमीद पर पानी फिर गया क्योंकि जिस तरह से वोट प्रतिशत रहा राजगड का और जिस तरह से वोट प्रतिशत रहा बहरोड का उसमें काफी अंतर रहा, बहरोड में 70-72 प्रतिशत के लगवग वोट पड़े, तो राजगड में वोट प्रतिशत बहुत कम पड़ा, और भावर जितेंदर सिंग कहीं से भी खास बड़त नहीं बना पाए, पहले राउन में निश्ची दुरूप से भावर जितेंदर सिंग अलवर इंटर्विव में बाबा बालकनाथ ने कहा था, कि वो में चाननात के अधूरे सपने पूरे करेंगे, क्योंकि वो अपना खारेकाल पूरा नहीं कर पाये थे, और एक कैंसर जैसी बिमारी से पीडित होकरके, वो इस दुन्या में नहीं रहे दे, वो लोग घमन हो ग पाये, उनका भी एक सपना था, कि अगर अलवर की जनता ने उनको मोका दिया, तो निश्ची दुर्प से बाबा चाननाथ जी के आधूरे काम, आधूरे सपने वो पूरा करेंगे, और अलवर को देश की एक नई उचाई, नई बुलंदी पर ले करके चाहेंगे, अब सरकार जिस तरह से पूर्ण भहुमत में आई है, तो लगता है अलवर अब नई बुलंदिया चुएगा, अमारी तरब से भी बाबा बालकनाथ को उनके विजय होने पर धेर सारी शुपकाम नहीं प्रिश्ण करेस से फिल्ड लगता है अब फ्रिश्ण की बालकनाथ को उनके विज़ फिल्ड अवड़ कर दो ले खेर से प्यूब अबुलंदी नहीं